हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम लोग जो है एक poetry को रीड करेंगे और इससे बहुत सारे शब्द को सीखेंगे। पहले भी बता चुका हूँ कि इंग्लिश जो सीखने का हम लोग का सिलसिला होगा उसमें हम लोग ट्रांसलेशन बनाने के साथ ग्रामर भी पढ़ेंगे और वोकेब्स को यानी वर्ड मीनिंग को इम्प्रूव करने के लिए हम लोग प्रोज और poetry भी पढ़ेंगे ताकि हमारा जो वर्ड मीनिंग है वो इम्प्रूव हो सके। ठीक है, आज एक छोटा सा poetry पढ़ेंगे और देखते हैं इसमें से कितने सारे वर्ड्स हमें पता है और जानने को मिलेगा। ओके, तो अगर आप भी इंग्लिश सीखना चाहते हैं स्टोरी के माध्यम से, poetry के माध्यम से, तो आप ज़रूर सीख सकते हैं हमारे चैनल के माध्यम से। ज्वाइन कर लीजिए jharkhandpathshala को। देखिए, आज जो poetry हम लोग पढ़ेंगे ये poetry है अ हैप्पी चाइल्ड। ठीक है, अ हैप्पी चाइल्ड। अब आपको हैप्पी के बारे में पता है और चाइल्ड के बारे में भी पता है। ठीक है, तो एक खुशनुमा यहाँ पे बच्ची है, इस बच्ची के बारे में हम लोग जानेंगे। एंजॉय this poem. ठीक है, एंजॉय का अर्थ होता है आनंद लेना, किसी भी चीज़ का लाभ उठाना या उसका आनंद लेना एंजॉय कहलाता है। ठीक है, तो हमें क्या करना ना, इस पोएम का आनंद लेना है, इसे पढ़ करके। एंजॉय को आप अलग अलग जगह पे यूज़ कर सकते हैं, जैसे एंजॉय the party, ठीक है, एंजॉय the food, ठीक है, तो एंजॉय the moment, ऐसा आप यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो एंजॉय का मतलब जो होता है ये एक बहुत ही अच्छा शब्द है, कई जगह पे आप इसे विभिन्न प्रकार से यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, ओके, उसके बाद यहाँ पर हम लोग स्टार्ट करते हैं। poetry कहता है my house is red, a little house, a happy child am I, I love and play and all the day long, I hardly ever cry. तो यहाँ पर क्या है, कौन कौन से वर्ड हमारे पास है, जैसे कि my house यानी मेरा घर, और उसके बाद एक एडजेक्टिव यूज है रेड। ठीक है, रेड का मतलब होता है लाल और my house मतलब मेरा घर। आप देख सकते हो ये बच्ची जो है, प्यारी सी बच्ची, ये बता रही है कि मेरा जो घर है उसका रंग लाल है और उसका घर जो है वो लिटिल है, अ लिटिल हाउस। ठीक है, लिटिल का अर्थ क्या होता है, छोटा। A happy child am I, फिर वो बताती है कि मैं जो हूँ एक हैप्पी चाइल्ड हूँ। ठीक है, poetry भी वही था, हैप्पी चाइल्ड, तो ये बता रही है कि मैं एक हैप्पी चाइल्ड हूँ। I love and play, मैं हंसती हूँ और खेलती हूँ, the whole day long. ठीक है, हॉल, हॉल का मतलब होता है पूरा, ठीक है, सारा, संपूर्ण, इस तरह से। तो डे से पहले होल डे लगाओ यानी सारा दिन वो क्या करती है, खेलती है और हंसती है। ठीक है, प्ले का मतलब खेलना और लव का मतलब हंसना होता है। लव, इसको लाफ पढ़ते हैं। ठीक है, लाफ एंड प्ले।
फिर कहती है I hardly ever cry, ठीक है। तो क्राई का मतलब होता है ना बच्चा की तरह रोना, बच्चा जब रोता है तो वो हल्ला कर करके रोता है, उसे हम लोग क्राई कहते हैं, यानी रोना, बच्चों की तरह रोना। तो ये जो बच्ची है वो कहती है I hardly ever cry. Hardly का मतलब होता है रेयरली, कभी कभार या बहुत ही मुश्किल से, ठीक है। तो बहुत ही मुश्किल से रोती है क्योंकि ये तो हैप्पी चाइल्ड है, हमेशा खुश रहती है, तो कभी कभार ऐसा होता है कि ये रोती है, नहीं तो ये हमेशा क्या रहती है, खुश रहती है, ठीक है। और एवर का मतलब होता है कभी, एवर का मतलब कभी। I have a tree, a green green tree, ठीक है। I have यानी मेरे पास है या मुझे है, क्या है, एक ट्री है, और ट्री कैसा है, ग्रीन ग्रीन ट्री, ठीक है। अब देख रहे हो ना पेड़ का कलर कैसा है, ग्रीन। ग्रीन मतलब क्या होता है, हरा होता है। तो इसके पास एक पेड़ है और वो पेड़ कैसा है, वो ग्रीन ग्रीन है। To shade me from the sun, shade मतलब होता है छाया, टू शेड मी, ठीक है। और ये इसे क्या करता है, छाया प्रदान करता है। शेड मतलब क्या होता है, छाया, ठीक है। तो ये इसे छाया प्रदान करता है। Shade me from the sun, तो फ्रॉम the सन इसे छाया प्रदान करता है किससे, सन से, ठीक है, द सन। तो यहाँ पर क्या है, धूप जो है, धूप से इसे छाया प्रदान करता है कौन, वो tree. And under it I often sit, and under, ठीक है, अंडर हम लोग यूज करते हैं के नीचे, ठीक है, लेकिन कब, जब वो ऊपर से मतलब किसी छत्र की तरह बना हो, ठीक है, और वो चारों तरफ से घिरा ना हो, तो अगर उसके नीचे अगर कुछ हो तो उसको हम लोग बोलेंगे कि ये अंडर है इस चीज का। तो ये भी ट्री जो है ना, ये ऊपर से वो क्या किया है, शेड बना हुआ, तो इसीलिए इसके नीचे हम लोग यूज करेंगे अंडर। अंडर यानी ट्री के नीचे, अंडर it, ठीक है। इट किसके लिए यूज हुआ, ट्री के लिए यूज हुआ। तो बोलता है under it I often sit. Often का मतलब क्या है, प्रायः यानी हमेशा। ये एवर का उल्टा है, देख लो, ये एवर का मतलब क्या होता है, कभी कभी, ठीक है, यानी कभी। और यहाँ पे अफन क्या है, तो प्रायः यानी लगभग हमेशा, ठीक है। सिट, तो ये एक लड़की क्या करती है, प्रायः इस पेड़ के नीचे जो है वो बैठती है। When all my play is done, ठीक है, when all my play, when all my play, जब इसका सारा खेल पूरा हो जाता है तब वह पेड़ के नीचे बैठती है। तो यहाँ पर हम लोग को कई सारे शब्द सीखने के लिए मिला, जिसमें से हाउस है, रेड है। देखो मैं समझ रहा हूँ बहुत ही ये सब सिंपल वर्ड है, बट सिंपल वर्ड ही याद कर करके हम लोग ऊपर तक जा सकते हैं, ठीक है। आप लोग ऐसे ही छोटे छोटे शब्द को पढ़िए। लिटिल है, हाउस से पहले लिटिल लगा हुआ है, चाइल्ड है, हॉल है, ठीक है, लॉन्ग मतलब होता है लंबा समय के लिए, हार्डली है, एवर है, क्राई है, इधर लव है, प्ले है, तो बहुत सारा वर्ड यहाँ पर मिला हुआ है, ठीक है। इसी तरह से छोटे छोटे poetry को पढ़ते रहिए, प्रोज को पढ़ते रहिए, काफ़ी सारे आपको वर्ड मिलेंगे। पहले छोटा छोटा से रीडिंग आप स्टार्ट कीजिए, फिर आप बड़ा बड़ा रीडिंग दीजिएगा। और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपको अंग्रेजी सीखना हो तो। फिर से मिलते हैं, धन्यवाद।